फ्रेंड्स, अगर आप अपने Whatsapp पे किसी भी मीडिया फाइल या फिर कोई भी फाइल डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो या फिर आपका Whatsapp प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है तो आपको सिर्फ एक काम करना है। आपको काम क्या करना है, इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पे मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आपको अपने Whatsapp पे ऐप इन्फो पे जाना है और वहाँ पे सेटिंग में जाके क्लियर कैचे करना है, नहीं, ये नहीं करना है। सिर्फ एक ही काम करना है, वीडियो को एंड तक देखिए। आखिर ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है, सबसे पहले उस पर बात कर लेते हैं कि ये प्रॉब्लम तब से शुरू हो रही है जब आपने अपने Whatsapp को अपडेट किया होगा। और अपडेट के बाद हुआ क्या है कि जो पहले Whatsapp का जो फाइल मैनेजर में जो आ, होता है फ़ाइल, तो वो आपके इंटरनल स्टोरेज, आपके फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में था, पर जब आपने अपडेट किया तो वहाँ की फ़ाइल चेंज होकर एक न्यू फाइल बन गई है। तो यही प्रॉब्लम हो रही है और मैक्सिमम ये जो मेरे फ्रेंड थे उनके साथ भी ये हुआ था और मैंने उन्हें ठीक करके दे दिया। तो ये सॉल्यूशन आपको भी शेयर करने वाला हूँ, बस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लिए ताकि आपको टैक्स से रिलेटेड वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दिया कि आपके साथ प्रॉब्लम आ रही हो कि Whatsapp आपका काम नहीं कर रहा होगा और आप कोई फाइल डाउनलोड कर रहे होंगे तो डाउनलोड फेल का ऑप्शन आ रहा होगा। तो ये आपको करना क्या है, सबसे पहले स्क्रीन पे आप देख लीजिए, आपको ना ही अपने Whatsapp पे जाना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, एक बार आपको जाना है अपने Whatsapp पे, जो है कि Whatsapp का आ, सिंपल सा आपको क्या करना है, एक बार Whatsapp को यहाँ पे टैप कर लीजिए। तो ये मेरा Whatsapp ऑन हो चुका है। मैंने अपने Whatsapp को यहाँ पे फ्रेंड्स सिंपल से टैप करके ऐप इन्फो में जाके एक बार सिर्फ आपको एक इसका जो है फोर्स स्टॉप कर देना है। यहाँ पे फोर्स स्टॉप मैंने कर दिया। अब आपने करना क्या, स्क्रीन यहाँ पे हो गई। सिंपल सा अपने फ़ोन के जो आपका यहाँ फाइल मैनेजर है, फाइल मैनेजर को आपने सेलेक्ट करना है, ढूंढ लेना है। और यहाँ पे मैं फ़ोन स्टोरेज पे जाता हूँ तो दिक्कत हमारे साथ जो आ रही है, फ़ोन स्टोरेज में आप ऊपर नोट करना, फ़ोन स्टोरेज में जाते हो तो सबसे नीचे आओगे, आपको यहाँ पे Whatsapp देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा सारा Whatsapp है, यहाँ पे बैकअप डाटा, ये मीडिया, ये है मेरे एंड्रॉयड। आप देखोगे यहाँ पे फ़ोन में। तो अब जब हमने अपने Whatsapp को अपडेट किया है तो आखिर ये चीज़ कहाँ चली गई है, तो यहाँ पे आप एंड्रॉयड पे आओगे। अब आप ऊपर देखोगे, पहले फ़ोन स्टोरेज में था, अब हम एंड्रॉयड में आ चुके हैं। और यहाँ पे मैं मीडिया में आता हूँ तो यहाँ पे आप नीचे देखोगे Whatsapp है डॉट कॉम डॉट Whatsapp, यहाँ पे इसको मैं ओपन करता हूँ, ये तो यहाँ पे कुछ नहीं है। आपको करना क्या है, जो पिछला Whatsapp है उसको कॉपी करके सिर्फ यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देना, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। आप ऊपर अगर आप देखोगे आपको यहाँ पे फ़ोन स्टोरेज, फिर एंड्रॉयड, फिर मीडिया, फिर कॉम डॉट Whatsapp, इस कॉम डॉट Whatsapp पे आपको लेके आना अपनी पुरानी फ़ाइल को।
तो सिंपल से मैं बैक जाता हूँ, यहाँ पे दोबारा बैक जाता हूँ। आप ऊपर आप देखोगे तो सीधा मैं फ़ोन स्टोरेज में आ चुका हूँ। तो सिंपल सा यहाँ से मुझे जाना है दोबारा इसी Whatsapp पे, इसको टैप करता हूँ, यहाँ से इसे मैं कॉपी कर देता हूँ। कॉपी करके ये कॉपी हो चुका है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, दोबारा से जाना है ऊपर एंड्रॉयड पे जाना है, हमें यहाँ पे एंड्रॉयड पे जाना है। उसके बाद फिर से मीडिया और फिर लास्ट में आप देखोगे कॉम डॉट Whatsapp पे जाना है और सिंपल सा यहाँ पे इसे हमें पेस्ट कर देना है, क्योंकि मेरी ये दिक्कत नहीं है। आपको सिंपल सा यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। सिंपल से टैप करोगे आपको यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपल सा आपको ये पेस्ट कर देना है। जैसे ही आपका ये पेस्ट होता है फ्रेंड्स, उसके बाद एक बार आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे जो है सॉल्व हो जाएगी, ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। और आपका Whatsapp जो काम नहीं कर रहा है, फाइल जो आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे वो फाइल डाउनलोड हो जाएगा। तो ये एक सिंपल सा आपको करना है। दिक्कत यही थी जब आपने अपडेट किया तो उसके दो फाइल बन गए थे, एक आपके फ़ोन स्टोरेज में और एक न्यू लोकेशन पे यहाँ पे जो है चली गई थी Whatsapp का बैकअप या फिर जो Whatsapp फाइल होते हैं। तो आपको सिर्फ यही करना है। इसके बाद भी अगर आपका कोई प्रॉब्लम है Whatsapp से रिलेटेड, Whatsapp काम नहीं कर रहा है, WhatsApp last seen, WhatsApp online problem आ रही है, Whatsapp मेटा, तो कमेंट्स करके बताइए यार। आप वीडियोस में बहुत अच्छा प्यार देते हो, रिस्पॉन्स देते हो और कमेंट्स नहीं करते, यहाँ तक कि वीडियो को लाइक भी नहीं करते, तो बिल्कुल लाइक कीजिए। और ऐसे ही Social media update से अपडेटेड रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो है न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो उम्मीद करता हूँ आपकी प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए।